जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम लेकर आए हैं army gd exam के अंदर आने वाले मोस्ट इंपोर्टेंट 50 क्वेश्चन science physics के, और मैं आशा करता हूं कि ये सारे क्वेश्चन आपके आने वाले एग्जाम में आपकी मदद करेंगे। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना पहला क्वेश्चन है, संयंता की इकाई है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, पास्कल, पवाइजुली, पवाइज या ये सभी। ठीक है, तो संयंता की इकाई क्या होती है? ऑप्शन नंबर सी अपना राइट आंसर हो जाएगा, पवाइज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी भूस्थिर उपग्रह की पृथ्वी की सतह से ऊंचाई लगभग कितनी होती है? तो कोई भी एक सैटेलाइट होता है वो पृथ्वी के भूस्तर से लगभग छत्तीस हजार किलोमीटर ऊंचाई पर उड़ता है। ऑप्शन नंबर डी अपना राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्येक क्रिया के बराबर एवं विपरीत दिशा में एक प्रतिक्रिया होती है, यह है। चार ऑप्शन दे रखे आपके सामने, न्यूटन की गति का पहला नियम, दूसरा नियम, तीसरा नियम या इनमें से कोई नहीं। तो कर, प्रत्येक क्रिया के बराबर या विपरीत दिशा में अगर कोई प्रतिक्रिया होती है तो यह न्यूटन की गति का तीसरा नियम। ऑप्शन नंबर सी अपना राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, निम्न में से सदिश राशि है। ठीक है, इनमें से कौन सी राशि है जो सदिश राशि है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, द्रव्यमान, वेग, समय या लंबाई। तो जो वेग होता है वो एक सदिश राशि है, बाकी द्रव्यमान, समय और लंबाई ये तीनों अदिश मात्राओं में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी सदिश राशि नहीं है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, बल, आयतन, वेग और विस्थापन। ठीक है, तो इनके अंदर जो आयतन है वो एक अदिश मात्रा में आता है, बाकी बल, वेग और विस्थापन ये तीनों सदिश मात्रा के अंदर आते हैं या सदिश राशियां है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक खगोलीय इकाई संबंधित है। ठीक है, खगोलीय इकाई किसको बोलते हैं? एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। ठीक है, और एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट जो होता है वो किसके बराबर होता है? चार ऑप्शन आपके सामने दे रखे हैं, चंद्रमा और पृथ्वी के बीच की दूरी, सूर्य और चंद्रमा के बीच की दूरी, सूर्य और पृथ्वी के बीच की दूरी, और या इनमें से कोई नहीं। तो एक खगोलीय इकाई होती है वो सूर्य से पृथ्वी के बीच की दूरी होती है। ठीक है, और सूर्य से पृथ्वी के बीच की दूरी को क्या बोलते हैं? एक खगोलीय इकाई, या इंग्लिश में इसको बोलते हैं एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तन कौन करता है? ठीक है, चार ऑप्शन दे रखे हैं, सोलर पैनल, प्रकाश संश्लेषण, ट्यूबलाइट या सौर वर्ष। तो सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदलता है, ऑप्शन हो जाएगा प्रकाश संश्लेषण। ठीक है, प्रकाश संश्लेषण में पौधे क्या करते हैं? सौर ऊर्जा को लेकर अपना भोजन बनाते हैं, तो वो रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तन हो जाता है। और अगर ये सवाल होता है सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कौन बदलता है, तो फिर उसका सोलर पैनल आंसर हो जाता है या सौर सेल उसका सही आंसर हो जाता। अगला सवाल है अपना, हेलीकॉप्टर का आविष्कार किसने किया? चार ऑप्शन दे रखे हैं, कॉकरेल, ब्रिक्वेट, ओटिस या फ्रैंक विल्टले। ठीक है, तो जो हेलीकॉप्टर का आविष्कार किया था ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर हो जाएगा, ब्रिक्वेट ने। अगला सवाल है अपना, नोबेल पुरस्कार अल्फ्रेड नोबेल के नाम पर शुरू हुआ जिन्होंने खोज की थी। ठीक है, आपको पता होगा दुनिया का सबसे बड़ा सम्मान है नोबेल सम्मान, और इनको शुरू किया था अल्फ्रेड नोबेल के नाम पर, और इन्होंने खोज की थी डायनामाइट की। ऑप्शन नंबर सी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर सवाल उल्टा पूछ ले कि डायनामाइट का आविष्कार किसने किया तो आंसर हो जाएगा फिर अल्फ्रेड नोबेल। और आपको साथ में ये भी पता होना चाहिए कि नोबेल पुरस्कार शुरू कब हुआ था, तो उसका आंसर हो जाएगा फिर 1901 में नोबेल पुरस्कार की शुरुआत हुई थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन अपना एक किलोमीटर में होता है, देखो ये मीटर है तो एक किलोमीटर में होता है, चार ऑप्शन दे रखे हैं, दस की घात दो मीटर, दस की घात पाँच मीटर, दस की घात तीन मीटर और दस की घात छः मीटर। तो ध्यान रखना एक किलोमीटर में हमेशा दस की घात तीन, यानी दस की घात तीन का मान क्या होता है एक हज़ार, दस का क्यूब एक हज़ार होता है, तो एक किलोमीटर में कितना मीटर होता है एक हज़ार मीटर। ऑप्शन नंबर सी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन कौन करता है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, डायनामो, हीटर, विद्युत मोटर या बैटरी। तो जो बैटरी होती है वो हमेशा रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करती है, ठीक है। बाकी डायनामो की बात करें तो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, और विद्युत मोटर की बात करें तो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, कंप्यूटर का जनक माना जाता है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, Charles Darwin, Charles Babbage, Pascal या माइकल फेराडे। तो कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया था? ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर हो जाएगा, चार्ल्स बेबेज ने। इन्हीं को कंप्यूटर का जनक माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, एक्स रे का आविष्कार किसने किया था? चार ऑप्शन दे रखे हैं, हॉपकिंग, रॉन्टजन, मार्कोनी या मॉर्स। तो एक्स रे की खोज किसने की थी या एक्स रे का आविष्कार किसने किया था? ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर हो जाएगा, रॉन्टजन ने। अगला क्वेश्चन अपना, भाप के इंजन का आविष्कार किसने किया? चार ऑप्शन दे रखे हैं, J L Baird, James Watt, A G Bell या मार्कोनी, ठीक है। तो भाप के इंजन का आविष्कार किसने किया था? ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर हो जाएगा, जेम्स वॉट ने। और अगर हम बात करें जे एल बेयर्ड की, तो जे एल बेयर्ड ने टेलीविजन का आविष्कार किया था, और ए जी बेल यानी अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने टेलीफोन का आविष्कार किया था, और मार्कोनी ने रेडियो का आविष्कार किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, मिसाइल का आविष्कार किसने किया? ठीक है, जिसको हिंदी में बोलते हैं प्रेक्षापास्त्र। तो मिसाइल का आविष्कार, चार ऑप्शन दे रखा आपके सामने, Wernher von Braun, Oppenheimer, Edward Teller या सैमुअल कोहेन, ठीक है। तो जो आ, मिसाइल है उसका आविष्कार किया था, ऑप्शन नंबर ए अपना राइट आंसर हो जाएगा, वार्नर वान ब्राउन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, साइकिल का आविष्कार किसने किया? चार ऑप्शन दे रखे आपके सामने, Wernher von Braun, Macmillan, Edward Teller या सैमुअल कोहेन। तो साइकिल का आविष्कार किया था, ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर हो जाएगा, मैकमिलन ने। अगला क्वेश्चन अपना, ए के फोर्टी सेवन का आविष्कार किसने किया था? ए के फोर्टी सेवन एक बंदूक है, ठीक है, बंदूक राइफल है, और इसका आविष्कार चार ऑप्शन दे रखे हैं, Vladimir Joseph, Mikhail Kalashnikov, John Kerry या इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो ए के फोर्टी सेवन का आविष्कार किया था, ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर हो जाएगा, मिखाइल कलाश्निकोव। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, परमाणु बम का आविष्कार किसने किया था? चार ऑप्शन दे रखे हैं आपके सामने, Julius Robert Oppenheimer, Edward Teller, Edward Snowden और डी ऑप्शन दे रखा है मार्स रोवर। तो परमाणु बम, ठीक है, एटम बम का आविष्कार किया था, ऑप्शन नंबर ए अपना राइट आंसर हो जाएगा, जूलियस रॉबर्ट ओपेनहाइमर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक अवोगाद्रो नियतांक है, ठीक है, या इसको अवोगाद्रो संख्या भी बोलते हैं। तो एक अवोगाद्रो संख्या बराबर होता है, ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर हो जाएगा, six point zero two two multiply ten to the power twenty three mole.
अगला क्वेश्चन अपना, किस भारतीय वैज्ञानिक को सर्वप्रथम भौतिकी का नोबेल पुरस्कार मिला? चार ऑप्शन दे रखे हैं, जगदीश चंद्र बोस, होमी जहांगीर भाभा, सी वी रमन या डॉक्टर हरगोविंद खुराना। तो सबसे पहले जिस भारतीय को भौतिकी में नोबेल पुरस्कार मिला था वो थे ऑप्शन नंबर सी अपना राइट आंसर हो जाएगा C V Raman. Next question है, डॉक्टर सी वी रमन को किस खोज के लिए नोबेल पुरस्कार मिला था? चार ऑप्शन दे रखा है, प्रकाश संचय, रमन प्रभाव, परमाणु ऊर्जा या परमाणु थ्योरी में। ठीक है, तो डॉक्टर सी वी रमन को जो नोबेल पुरस्कार मिला था उनके रमन प्रभाव खोज की वजह से मिला था। ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? चार ऑप्शन दे रखे हैं आपके सामने, उनतीस जनवरी, अट्ठाईस मार्च, अट्ठाईस फरवरी या पाँच जुलाई। तो जो भारत का राष्ट्रीय विज्ञान दिवस है वो मनाया जाता है, ऑप्शन नंबर सी अपना राइट आंसर हो जाएगा अट्ठाईस फरवरी को। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, ब्लैक होल के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? चार ऑप्शन दे रखे हैं, Albert Einstein, doctor S Chandrasekhar, Stephen Hawkins या नॉट हिंसल। ठीक है, तो जो ब्लैक होल सिद्धांत का प्रतिपादन किया था वो ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर हो जाएगा, डॉक्टर एस चंद्रशेखर ने ब्लैक होल सिद्धांत का प्रतिपादन किया था और ये भारतीय मूल के अमेरिकी वैज्ञानिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, कृत्रिम बुद्धिमत्ता यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जनक कौन है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, Gregor Mendel, John McCarthy, William Hague या रॉबर्ट डाउनी। तो कृत्रिम बुद्धिमत्ता के जनक या फादर ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कहा जाता है, ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर हो जाएगा जॉन मैकार्थी को। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, भौतिक विज्ञान का चौथा आयाम किसने दिया था? चार ऑप्शन दे रखे हैं, गैलीलियो, न्यूटन, अल्बर्ट आइंस्टाइन या स्टीफन हॉकिंस। ठीक है, तो भौतिक विज्ञान का जो चौथा आयाम है फोर्थ डायमेंशन, उसको दिया था Albert Einstein, option number B अपना सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, ग्रामोफोन का आविष्कार किसने किया? चार ऑप्शन दे रखे हैं, Michael Faraday, Fahrenheit, sir Alexander Graham Bell या थॉमस एल्वा एडिसन। तो ग्रामोफोन का आविष्कार किया था, ऑप्शन नंबर डी अपना राइट आंसर हो जाएगा थॉमस एल्वा एडिसन। और ग्रामोफोन के साथ साथ थॉमस एल्वा एडिसन ने बल्ब का आविष्कार भी किया था। अगला क्वेश्चन अपना, ऐसे दो तत्व जिनमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या भिन्न भिन्न हो लेकिन उनकी द्रव्यमान संख्या समान हो क्या कहलाते हैं? ठीक है, इलेक्ट्रॉनों की संख्या तो अलग अलग है लेकिन उनमें द्रव्यमान संख्या समान है तो वो कहलाता है समभारिक। ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर हो जाएगा उनका, क्योंकि द्रव्यमान संख्या यानी उनका भार समान है तो वो समभारिक कहलाते हैं। अगला क्वेश्चन अपना, ऐसे परमाणु जिनमें परमाणु क्रमांक समान हो लेकिन उनके द्रव्यमान संख्या, ठीक है, जो परमाणु भार होता है वो भिन्न भिन्न हो, वो क्या कहलाते हैं? तो जिनका परमाणु क्रमांक समान होता है उसको बोलते हैं समस्थानिक। ऑप्शन नंबर ए अपना राइट आंसर हो जाएगा। जिनके परमाणु क्रमांक समान हो वो समस्थानिक और जिनके परमाणु भार समान हो वो समभारिक। अगला क्वेश्चन अपना, बिना शल्य चिकित्सा के पथरी का इलाज किया जाता है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, एक्सरे द्वारा, सोनोग्राफी द्वारा, लेजर द्वारा या कोबाल्ट साल्ट द्वारा। ठीक है, तो बिना शल्य चिकित्सा के जो पथरी का इलाज किया जाता है वो है ऑप्शन नंबर सी अपना राइट आंसर हो जाएगा, लेजर द्वारा किया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसका प्रयोग ऊंचाई मापने के लिए किया जाता है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, प्लानीमीटर, हाई मीटर, अल्टीमीटर या हाइड्रोमीटर। तो ऊंचाई नापने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? ऑप्शन नंबर सी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, अल्टीमीटर का। अगला क्वेश्चन है अपना, निम्न में से कौन सा युग्म असत्य है? यानी जो ऑप्शन दे रखे हैं उनमें से कौन सा गलत है। पहला ऑप्शन दे रखा है वायु की आर्द्रता बराबर है हाइड्रोमीटर, यानी वायु की आर्द्रता किसमें नापते हैं? हाइग्रोमीटर में, ये बिल्कुल सही है, ठीक है। और दूसरा ऑप्शन दे रखा है अपने पास गैसों का दबाव, तो गैसों का दबाव नापा जाता है मैनोमीटर में, ये भी बिल्कुल सही है। वायु की चाल नापी जाती है एनेमोमीटर में, ये भी बिल्कुल सही है। चौथा ऑप्शन दे रखा है भूकंप की तीव्रता, तो भूकंप की तीव्रता किसमें नापी जाती है? रिक्टर स्केल के अंदर, यानी ये चौथा ऑप्शन अपना गलत है, ठीक है। इसके अंदर देखो सामने ऑप्शन दे रखा है अपने पास वर्नियर कैलिपर, ठीक है। तो सवाल ये पूछ सकते हैं कि वर्नियर कैलिपर क्या मापने में काम आता है? तो जो सूक्ष्म मोटाई होती है उसको नापने में वर्नियर कैलिपर का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, टीवी के रिमोट कंट्रोल में किन तरंगों का प्रयोग किया जाता है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, ultrasonic wave, infrasonic wave, invisible wave या इंफ्रारेड वेव, ठीक है। तो जो टीवी का रिमोट होता है उसके अंदर हमेशा इंफ्रारेड वेव यानी अवरक्त तरंगों का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर डी अपना राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य से ऊष्मा पृथ्वी पर किस विधि से पहुंचती है? चार ऑप्शन दे रखा है, चालन विधि, संवहन विधि, विकिरण विधि या इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो देखो ऊष्मा के जो संचरण की विधियां होती है, चालन, संवहन और विकिरण, इनमें से जो सूर्य का प्रकाश धरती पर आता है वो विकिरण विधि से आता है। ऑप्शन नंबर सी अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है अपना, चाय बनाते समय पूरी पतीली का गर्म होना ऊष्मा की किस विधि का उदाहरण है? ठीक है, देखो अगर हम कोई भी चीज़ चूल्हे के पास रखते हैं तो आ, कुछ देर बाद वो पूरी पतीली या पूरा ही बर्तन गर्म हो जाता है, तो ये ऊष्मा के चालन विधि का उदाहरण है। ऑप्शन नंबर ए अपना राइट आंसर हो जाएगा। चालन विधि में क्या होता है, जो ऊष्मा होती है वो कणों के माध्यम से प्रसार करती है, आगे बढ़ती रहती है, और इसी तरह चाय बनाते समय पूरी पतीली गर्म हो जाती है। या फिर अगर किसी लोहे की रोड को अगर हम आग में डालते हैं तो उसका अगर एक मुंह डालेंगे लेकिन कुछ समय बाद देखेंगे कि पूरी रोड गर्म हो जाती है, तो ये भी ऊष्मा की चालन विधि का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, निम्न में से कौन एक भौतिक परिवर्तन नहीं है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, कागज का फटना, तांबे को खींचकर लंबा तार बनाना, बर्फ का पिघलना या लोहे पर जंग लगना, ठीक है। देखो लोहे पर जंग लगना एक रासायनिक परिवर्तन है, बाकी कागज का फटना, तांबे को खींचकर लंबा तार बनाना या बर्फ का पानी का बर्फ बनना, ये तीनों एक भौतिक परिवर्तन के उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश के चिकने पृष्ठ से टकराकर वापस लौटने की घटना को क्या कहा जाता है? ठीक है, चार ऑप्शन दे रखे हैं, प्रकीर्णन, परावर्तन, अपवर्तन या पूर्ण आंतरिक परावर्तन। तो प्रकाश के चिकने पृष्ठ से लौटकर जब कोई वापस प्रकाश आता है तो उसको बोलते हैं प्रकाश का परावर्तन। ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर हो जाएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करो और हो सके जितना हो सके वीडियो को शेयर करो, और अगर आप नए हो चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब करो। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है अपना, अति लघु समय अंतरालों को सही सही मापने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? जो छोटा सा टाइम होता है, क्वांटम टाइम होता है, उसको किसमें नापा जाता है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, जैविक घड़ी में, परमाणु घड़ी, क्वांटम घड़ी या प्लांक घड़ी, ठीक है। तो जो छोटा समय होता है उसको सही समय नापने के लिए उसमें परमाणु घड़ी का प्रयोग करते हैं। ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, सूर्य विकिरण का कौन सा भाग सोलर कुकर को गर्म कर देता है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, अवश्रव्य तरंगे, पराश्रव्य तरंगे, पराबैंगनी विकिरण या अवरक्त तरंगे। तो सूर्य विकिरण का जो भाग है वो सोलर कुकर को गर्म करता है, वो है ऑप्शन नंबर डी अपना राइट आंसर हो जाएगा, अवरक्त किरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा तरल पदार्थ से ठोस में परिवर्तन होने पर भी फैलता नहीं है? ऐसा कौन सा पदार्थ है जो तरल से ठोस अवस्था में परिवर्तन होने पर भी फैलता नहीं है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, एल्यूमिनियम, कास्ट आयरन, पानी या मुद्रण धातु। ठीक है, जो मुद्रण धातु होती है वो तरल से अगर ठोस में भी परिवर्तन हो जाएगी तो फैलेगी नहीं। ऑप्शन नंबर डी अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, गर्म जल प्राप्त करने के लिए हमें सौर जल तापक का उपयोग किस दिन नहीं कर सकते हैं? ठीक है, अगर हमें पानी गर्म करना है तो जो सौर जल तापक है उसका प्रयोग किस दिन नहीं कर सकते हैं? चार ऑप्शन दे रखे हैं, वायु वाले दिन, धूप वाले दिन, बादलों वाले दिन या अत्यधिक गर्मी वाले दिन। तो देखो, वायु वाले दिन भी आराम से धूप मिल सकती है, धूप वाले दिन तो मिलती है, सिर्फ बादलों वाले दिनों के अंदर हमें धूप नहीं मिलती है, क्योंकि जो सौर जल तापक होता है वो सौर ऊर्जा से चलता है, इसलिए हम बादलों वाले दिन पर पानी गर्म नहीं कर सकते। ऑप्शन नंबर सी अपना राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, मल्टीमीटर का प्रयोग क्या मापने में किया जाता है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, धारा, वोल्टता, प्रतिरोध या उपयोग सभी। तो मल्टीमीटर का मतलब देखो नाम से ही पता चल रहा है कि मल्टी का मतलब बहुत सारी चीज़ें नापने में काम आता है। ठीक है, तो मल्टीमीटर का प्रयोग उपयोग सभी नापने में काम आता है, धारा और वोल्टता और प्रतिरोध तीनों नापा जा सकता है इसे। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, डीसी यानी दिष्ट धारा की जो आवृत्ति होती है वो कितनी होती है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, जीरो, पचास हर्ट्ज, साठ हर्ट्ज या सौ हर्ट्ज। ठीक है, जो दिष्ट धारा होती है उसकी आवृत्ति बिल्कुल जीरो होती है। ऑप्शन नंबर ए अपना सही आंसर हो जाएगा। कितनी होती है? जीरो। अगला क्वेश्चन है अपना, एसी प्रत्यावर्ती धारा। ठीक है, डीसी का मतलब दिष्ट धारा और एसी का मतलब प्रत्यावर्ती धारा, इसको इंग्लिश में बोलते हैं डायरेक्ट करंट और अल्टरनेटिव करंट। ठीक है, तो एसी जो होती है उसकी आवृत्ति कितनी होती है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, जीरो, पचास हर्ट्ज, साठ हर्ट्ज या सौ हर्ट्ज। ठीक है, तो जो एसी होती है उसकी आवृत्ति होती है, ऑप्शन नंबर सी अपना राइट आंसर हो जाएगा, साठ हर्ट्ज के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, प्लांक नियतांक की इकाई क्या है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, जेस यानी joule second, joule second cube, joule प्रति सेकंड या joule second square. Option number अपना राइट आंसर हो जाएगा जूल सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, किन तरंग का प्रयोग सोनोग्राफी मशीन में किया जाता है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, माइक्रो तरंग, इंफ्रारेड तरंग, ध्वनि तरंग या अल्ट्रासोनिक तरंग। ठीक है, तो देखो सोनोग्राफी मशीन को इंग्लिश में वैसे भी अल्ट्रासाउंड बोलते हैं, तो यहाँ से पता चल सकता है कि सोनोग्राफी मशीन में किस तरंगों का प्रयोग करते हैं, अल्ट्रासोनिक तरंग। ऑप्शन नंबर डी अपना राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, किन विकिरणों की तरंग दैर्ध्य सबसे लंबी होती है? चार ऑप्शन दे रखा है, इंफ्रारेड तरंगे, अल्ट्रावायलेट तरंगे, एक्स किरणें या रेडियो तरंगे। ठीक है, तो सबसे जो ज़्यादा लंबी वेवलेंथ होती है वो होती है तरंग दैर्ध्य होती है सबसे ज़्यादा रेडियो तरंगों की। ऑप्शन नंबर डी अपना राइट आंसर हो जाएगा।
अगला सवाल है अपना, निम्न में से कौन सा एक दृष्टि संबंधी भ्रम है, यानी ऑप्टिकल इल्यूजन है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, इंद्रधनुष, भूकंप, आभामंडल या मृग मरीचिका। ठीक है, तो रेगिस्तान में जो मृग मरीचिका बनती है वो एक इल्यूजन होता है। ऑप्शन नंबर डी अपना राइट आंसर हो जाएगा। वो सिर्फ एक अपना दृष्टि का भ्रम होता है, वास्तव में वहाँ पर कोई भी पानी नहीं होता है। ठीक है, मृग मरीचिका में क्या होता है कि हमें पानी दिखाई देता है, लेकिन वास्तव में वहाँ पर कोई पानी नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, लेंस का निर्माण किस कांच से होता है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, सामान्य glass, flint glass, cobalt glass या पायरेक्स ग्लास। ठीक है, तो जो लेंस होते हैं उनका निर्माण होता है, ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर हो जाएगा, फ्लिंट ग्लास से। क्वेश्चन नंबर उनपचास है, समतल दर्पण पर बना प्रतिबिंब होता है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, आभासी और सीधा, आभासी और उल्टा, वास्तविक और उल्टा या इनमें से कोई नहीं। तो जो समतल दर्पण होता है, जो सामान्य आईना होता है, उस पर जो चिन्ह होता है वो आभासी और सीधा होता है। ऑप्शन नंबर ए अपना राइट आंसर हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन है अपना, हमारी आकाशगंगा मिल्की वे का आकार है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, वर्ताकार, अंडाकार, सर्पिलाकार या त्रिभुजाकार। ठीक है, तो जो अपनी आकाशगंगा है मिल्की वे जिसमें हम रहते हैं उसका आकार है, ऑप्शन नंबर सी अपना राइट आंसर हो जाएगा, सर्पिलाकार यानी स्पाइरल गैलेक्सी है ये। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और नए हो चैनल पे तो सब्सक्राइब करना। मिलते हैं किसी एक और वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।